नमस्कार। इन 5 M को कंट्रोल में रखना। अगर इन 5 M को आपने कंट्रोल में रख लिया ना तो आप भीड़ से हटकर दिखोगे। आप लाखों के भीड़ में पहचान जाओगे, यार यार नहीं यार, वो, वो तो वो आदमी है यार, वो तो वो व्यक्ति है यार। जैसे कोयले के बीच में हीरा चमकता है, पता है आपको, वैसे ही आप चमक जाओगे इस दुनिया में। इस 5 M को कंट्रोल में रखना। नंबर 1, अपने माउथ को कंट्रोल में रखना। ध्यान रखना, ये यही माउथ है जो आपको लोगों के दिलों में उतारता है, और यही माउथ है जो आपको लोगों के दिलों से बाहर निकालता है। अच्छा बोलना मुंह से, और ऐसे बोलना कि जब बोलो तो आपके मुंह से मोती गिरे। कोई देखता है, जब आप उस, जब आप किसी व्यक्ति को देखते हो, सुंदर है, स्मार्ट है, बढ़िया है, उसकी पर्सनालिटी अच्छी, लेकिन जब आप उसके पास जाते हो और वो बोलता है तो आपको उसकी सच्चाई पता चल जाती है कि वो इंसान क्या है। कैसे पता चलती है? उसके बोलने से। जब तक वो बोलता नहीं है ना तो उसकी सच्चाई पता नहीं चलती है। तो आप जब भी बोलो ना तो अपने मुंह को अपने कंट्रोल में रखना, और ऐसा बोलना कि सामने वाला आपसे मंत्र मुग्ध हो जाए, आपका दीवाना हो जाए, आपका कायल हो जाए। ऐसे नहीं कि आप कहीं बैठे हो अपने दोस्तों के साथ में, मीटिंग में, बिजनेस में, हर कुछ चटर पटर कर रहे हो, नॉलेज नहीं तो हर कुछ बक बक कर रहे हो और लोगों का माथा खा रहे हो। ऐसा क्यों करना? आपकी पर्सनालिटी को डिक्रीज क्यों करना? कहते हैं ना कि जब भी बोलो तो ऐसा बोलो कि लोग आपके दीवाने हो जाए। तो अपने मुंह को हमेशा कंट्रोल में रखना। सेकंड, अपने माइंड को कंट्रोल में रखना। कहते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का। जब आप अकेले में हो तो अपने माइंड को कंट्रोल में रखना, क्योंकि इंसान अधिकतर गलत कार्य अकेले में करता है। इसलिए अपने माइंड को हमेशा कंट्रोल में रखना। कभी भी किसी भी कंडीशन में, किसी भी सूरत में एक भी नेगेटिव वर्ड, एक भी सिंगल वर्ड अपने दिमाग में मत आने देना। और जब दिमाग में आ जाए तो उसके ऊपर पॉजिटिव विचारों को हावी करना। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि नेगेटिव विचार तो आएंगे आपके दिमाग में और पॉजिटिव विचार भी आएंगे, लेकिन ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप महत्व किसको ज्यादा देते हो, पॉजिटिव विचारों को देते हो या नेगेटिव विचारों को। जिसको ज्यादा दोगे ना, आप उसकी तरफ आगे बढ़ते जाओगे। तो अपने माइंड को कंट्रोल में रखना और पॉजिटिव विचारों को महत्व देना। थर्ड, अपने मूड को कंट्रोल में रखना। अधिकतर लोग क्या करते हैं, मूड है, अरे यार आज मेरा यार ये कार्य करने का मूड नहीं है, भले इंपॉर्टेंट वर्क है उसके लिए, बस वो आलस करते हैं, यार आज नहीं कल कर लेंगे, यार परसों कर लेंगे, अभी तो बहुत टाइम पड़ा है यार। बच्चों के एग्जाम होता है तो साल भर पहले भी उनको पता है कि यार उस वक्त हमारा एग्जाम होगा, लेकिन क्या अभी तो बहुत सारा टाइम है यार, कोर्स कर लेंगे यार।
अरे अभी कर लेंगे यार, तो यही मूड आपको बर्बाद कर देगा। मूड के अनुसार मत चलना, अपना नियम, अपनी कंसिस्टेंसी के अनुसार चलना। मूड नहीं है बट आपकी नियम है, आपकी कंसिस्टेंसी है, मुझे ये करना है तो करना है। क्या सूरज ने कभी मूड के अनुसार सूरज उगा है? नहीं। मूड इस वक्त काम नहीं देता है। सूरज को पता है कि रोज मुझे उगना है तो उगना है, चारों तरफ मुझे रोशनी फैलानी है तो फैलानी है। कभी सूरज ऐसे कह सकता है कि आज मेरा मूड नहीं है? ऐसा नहीं है। तो अपने मूड को कंट्रोल में रखना। फोर्थ, अपने मैनर को कंट्रोल में रखना, अपने बिहेवियर को कंट्रोल में रखना। यही बिहेवियर है ना आपको लोगों के सामने आपकी अच्छी पर्सनालिटी क्रिएट करता है। लोगों से अच्छे से मिलना, लोगों से अच्छा सा व्यवहार करना, किसी के साथ गलत नहीं करना, किसी के साथ धोखा नहीं करना, कभी किसी के साथ में छल नहीं करना, कभी किसी की आलोचना नहीं करना पीठ पीछे, और कभी किसी की निंदा नहीं करना। यही आपके मैनर आपको अच्छा बनाएंगे, आपका बिहेवियर आपको लोगों के बीच में लोकप्रिय बनाएगा। तो अपने मैनर को, अपने बिहेवियर को कंट्रोल में रखना, और यही कंट्रोल एक दिन आपको बहुत आगे ले जाएगा। फिफ्थ, मनी को कंट्रोल में रखना। पैसा, पैसा एक ऐसी चीज है ना जिसके पास पैसा हर कोई नहीं पचा सकता। आपके पास पैसा नहीं और जब पैसा आया तो बस आप उछल कूदोगे, ऐसे वैसे गाड़ी ले आओगे, बंगला ले आओगे, प्रॉपर्टी खरीद लोगे, शानो शौकत से जिंदगी जियोगे, लग्जरी life जियोगे। ऐसा मत करना। लक्ष्मी चंचल है, हर किसी के पास रुकती नहीं है। पैसे को आप पचाना सीखना, मनी को कंट्रोल करना सीखना, ऐसी जगह इन्वेस्ट करना जहां उसको आपको अच्छा रिटर्न मिले। कहां खर्च करना, सोच समझ कर खर्च करना। अगर आपने मनी को कंट्रोल में नहीं किया तो एक दिन ऐसा आएगा कि वो आपके हाथ से निकल जाएगी और आप कंगाल हो जाओगे। तो मनी को कंट्रोल में करना सीखना, उसे कैसे बढ़ाया जाए वो सीखना। तो इन 5 M को आप कंट्रोल में रखना, आप भीड़ से हटकर दिखोगे, आप सबसे अलग दिखोगे, आप एक हीरे के रूप में उभर के आओगे। अपने माउथ को कंट्रोल में रखना, अपने माइंड को कंट्रोल में रखना, अपने मूड को कंट्रोल में रखना, अपने मैनर को कंट्रोल में रखना और अपनी मनी को कंट्रोल में रखना। इनको अगर आपने कंट्रोल में रखा ना तो आप सबसे आगे जाओगे।